हाय फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गैस में जैसा कि आप लोग को production technology के chepter-4 के कुछ टॉपिक आपको नेक्स्ट क्लासेस में मिले था। आज का टॉपिक है तो drilling machine क्या होती है और drilling machine के टूल्स कौन-कौन से होते हैं और classification of tool, drilling machine का कितने प्रकार से इसका वर्गीकरण किया गया है, इन सभी चीज़ों के बारे में स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो यहाँ पे वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखना है तभी आप लोग को समझ में आएगा। तो चलिए हम जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं drilling machine क्या होती है। जैसा कि आप लोगों को कल मैंने चैप्टर न्यू स्टार्ट किया था तो drilling machine और Boring Machine के बारे में कुछ ना कुछ बताया गया था। तो ड्रिलिंग में मतलब क्या है कि जब हम किसी भी कारखाने में, कहने का मतलब है जब हम किसी कारखाने में छिद्र बनाने के लिए छिद्र बनाना चाहते हैं तो किसके माध्यम से किया जाता है, तो आपका drilling machine के अंतर्गत किया जाता है। ठीक है, यहाँ पे कम से कम समय में और ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा हम ड्रिलिंग यानी कहने का मतलब है किसी कारखाने में छिद्र बना सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, इनका वर्गीकरण निम्नलिखित बेस पे किया गया है और यूजर्स के आधार पर इनका, अ, मशीन है जो इनका विभिन्न प्रकार से बनाई गई है। ठीक है, तो चलिए हम डेफिनेशन के माध्यम से देखेंगे drilling machine होती क्या है। देखेंगे आगे क्या कहता है कि ड्रिलिंग, ड्रिलिंग वृत्ताकार छेद बनाने के वह मशीन प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत पदार्थ में प्रारंभिक अवस्था में छेद बनाए जाते हैं। कारखंड में छिद्र बनाने के लिए drilling machine का उपयोग किया जाता है। कारखंड में छिद्र करने के लिए उपयोग किए जाने वाले एंड कर्तन औजार को ड्रिल कहते हैं। यानी कहने का मतलब है कि जो भी क्या होता है, जो drilling machine में क्या ड्रिलिंग क्या होती है कि वृत्ताकार छिद्र करती है। किसी भी कारखंड में क्या करती है तो वृत्ताकार छिद्र करती है। ठीक है, और ये कम से कम समय में यानी कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा, अ, छिद्रों का निर्माण कर सकता है कारखंडों में। ठीक है, और जो यहाँ पे जो नोकों के माध्यम से किया जाता है, मतलब जो यहाँ पे कर्तन औजार होते हैं उन्हें एक नाम से क्या जानते हैं, हम ड्रिल के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, आई होप गाइस यहाँ पे आपको drilling machine क्या होता है एकदम इजी ढंग से समझ में होगा। अब बात करें तो यहाँ पे फिगर के माध्यम से, तो फिगर जैसा कि आप इसके माध्यम से देख पा रहे हैं drilling machine. अब आपको वहाँ पर नेक्स्ट क्लासेस में बोरिंग बताया गया था। तो बोरिंग क्या होता है कि किसी भी कारखाने में यानी पहले से बने हुए छिद्र को बड़ा बनाने के लिए या फिर फिनिशिंग करने के लिए Boring Machine का प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहले Boring Machine का यूज़ करने से पहले क्या करेंगे, हम ड्रिल करेंगे। किसी भी कारखाने में ड्रिल करेंगे तभी तो वहाँ पे बोरिंग किया जाएगा, तो वही बताया गया। अब आपको यहाँ पे जैसा कि आपको drilling machine के बारे में देख पा रहे हैं, इनका ये क्या है आपका जो पिलर टाइप drilling machine दिखाई गई, यहाँ पे पिलर टाइप drilling machine दिखाया गया। ठीक है, ये आपका क्या होता है, पुली होता है, जिनके माध्यम से क्या होता है आपका जो पट्टा होता है, पट्टा जिनके माध्यम से आपका, अ, ड्रिल चक घूमता है वो किसके माध्यम से घूमता है, तो आपका मोटर, और मोटर किसके माध्यम से घुमाया जाता है, तो आपका पुली के माध्यम से घुमाया जाता है। ठीक है, आगे बात करें तो ये इलेक्ट्रिक मोटर होता है जो इलेक्ट्रिक के रूप से चलता है और वहीं पे आपका ये यहाँ पे फिक्स की जाती है। और ये हैंड, हैंड व्हील होता है, जिनके माध्यम से क्या होता है, हम ड्रिल को ऊपर नीचे भी कर सकते हैं इनके माध्यम से। आगे बात करें तो ड्रिल चक, ड्रिल चक के माध्यम से किसी भी कारखाने में छिद्र किया जाता है, जिसे घूर्णन मतलब यहाँ पे क्या होता है, टूल को फंसा दिया जाता है। टूल को बांधने के बाद हम किसी भी कारखाने में छिद्र कर सकते हैं आसानी से। वहीं पे आपका टेबल दिखाया गया, तो टेबल क्या होता है, किसी भी कारखाने को रखने के लिए यानी फिक्स करने के लिए टेबल का यूज़ करते हैं। वहीं पे जो बेस हो गया, जो टेबल से कुछ ना कुछ रॉ मटेरियल्स गिरेंगे उनको सहारने के लिए या फिर रखने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो बेस का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, ये इनके सही रूप से फिक्स किया जाता है। ठीक, आई होप गाइस यहाँ पे आपको ड्रिल मशीन के बारे में एकदम इजी ढंग से समझ में होगा। अब नेक्स्ट वहीं पे बात करें तो नेक्स्ट टॉपिक आता है, तो नेक्स्ट देख पा रहे हैं drilling machine का वर्गीकरण यानी क्लासिफिकेशन ऑफ drilling machine. अब drilling machine को कितने प्रकार से वर्गीकरण किया गया है, तो यहाँ पे आपका आज साठ आठ प्रकार से drilling machine का वर्गीकरण किया गया है। ठीक है, तो फर्स्ट देख पाते हैं आपका पोर्टेबल drilling machine. अब पोर्टेबल drilling machine में क्या होता है, इसका यूजेस एक ही प्रकार से जो drilling machine में होती हैं सारा प्रोसेस ड्रिल करने के लिए किया जाता है, बट उनका क्या होता है यूज किस प्रकार से किया जाता है वो अलग अलग टाइप ही किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे फिगर के माध्यम से देखेंगे तो फिगर जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पे पैरेलल टाइप ड्रिल मशीन, यहाँ पे क्या होता है, जैसा कि आप लोग को आगे वाला देखा गया तो फिगर वो पिलर टाइप में, पिलर टाइप में ड्रिल मशीन आता है। ठीक है, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं ये सारा प्रोसेस क्या होता है आपका यहाँ पे हो जाता है और इनके माध्यम से स्पेंडल लगा देता है, और स्पेंडल किसके माध्यम से घुमाया जाता है, तो आपका मोटर के माध्यम से, यहाँ पे पुली के माध्यम से घुमाया जाता है। बात करें यहीं पे तो टेबल हो गया ये पे, और यहाँ पे स्पेंडल हो गया, फिर उसके बाद अवेलेबल जस्ट हो गया जिनके माध्यम से ऊपर नीचे स्पेंडल किया जाता है। तो ये सारा प्रोसेस किसके अंतर्गत आते हैं, तो पिलर टाइप ड्रिल मशीन के अंतर्गत आ जाते हैं। नेक्स्ट बात करें यहीं पे तो संवेदी या बेंच drilling machine, जो संवेदी यानी sensitive and bench drilling machine क्या होती है, तो यहाँ पे भी उसका यूजेस उसी प्रकार से है। तो देख पा रहे हैं जैसा कि आप फिगर फिगर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये भी आपका इसी टाइप में, यानी कहने का मतलब है सारा जो drilling machine होता है, जो क्लासिफिकेशन drilling machine का वर्गीकरण किया गया है, सबका यूजेस यूज एक ही प्रकार का होता है, बट उसे किस प्रकार से हम यूज कर रहे हैं वो सारा प्रोसेस अलग-अलग होता है। ठीक, यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे जैसा कि आप लोग को यहाँ पे टूल को भी आगे पीछे करवाया जाता है और उनके किन के माध्यम से चला जाता है, तो ये पट्टे के माध्यम से चलाया जाता है। ठीक है, बात करें नेक्स्ट वाले पे तो नेक्स्ट कौन सा टॉपिक आता है, उदग्र drilling machine यानी upright drilling machine. Upright drilling machine क्या होता है, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं जैसा कि आप अपराइट drilling machine ये देख पा रहे हैं, ये भी आपका किसके अंदर आता है, तो अपराइट drilling machine के अंतर्गत आ जाता है। ठीक है, वहाँ पे सारा प्रोसेस एक ही है, उसको क्या कर दिया है, आवरण से चढ़ा दिया गया यानी ढांक दिया गया है सारा प्रोसेस को, जिससे दुर्घटना होने का चांसेस बिल्कुल कम हो जाए, तो वही। और कुछ मशीनों में क्या कर दिया, वैसे खुले ही टाइप में बना दिया गया। ठीक, नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट जैसा कि आप देख पा रहे हैं त्रिज्या ड्रिलिंग यानी रेडियन drilling machine क्या होता है। अब देख पा रहे हैं फोर्थ वाला में यहाँ पे, अब ये आपका सिंपल, एकदम सिंपल मेथड से आपका जो रेडियल आर्म ड्रिलिंग दिखाया गया है, एकदम सिंपल मेथड से एक कॉलम हो गया और कॉलम के बेस पे क्या हो गया आपका, ये हाथों द्वारा चला जाता है, मतलब हाथ के द्वारा ये ड्रिलिंग किया जाता है, ठीक है। जो आपका रेडियल आर्म ड्रिल हो गया हाथों के द्वारा, यानी हैंड टू drilling machine क्या होता है इसके अंतर्गत किया जाता है, ठीक है। इनके माध्यम से आपका चलाया जाता है और जब चलाते हैं तो जो आपका टूल यानी स्पेंडल हो गया वो नीचे की ओर बढ़ता चला जाता है। नेक्स्ट बात करें वहीं पे तो नेक्स्ट जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कौन सा आता है तो मल्टीपल यानी बहु ड्रिल शीर्ष drilling machine, multiple drill and hand drill क्या होता है। उसमें क्या होता है, मल्टीपल ड्रिल मशीन में क्या होता है कि बहुत से तीन से चार अधिक से सारे ड्रिल मशीन ड्रिलिंग का प्रयोग किया जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे फिगर के माध्यम से ये दिखाया गया है, ठीक है। ये क्या आपका बेस हो गया और बेस क्या या बेड हो गया और बेड के माध्यम से यहाँ पे जितने भी पार्ट दिख रहे हैं ये आपका क्या हो गया, टूल दिख रहे हैं, ठीक है। और ये आपका स्पेंडल और स्पेंडल के माध्यम से क्या होता है आपका मोटर के माध्यम से ये सारा प्रोसेस दिखाया गया है, ठीक है। ये क्या होता है आपका जो मल्टीपल ड्रिल drilling machine के अंतर्गत आ जाते हैं। नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट कौन सा आता है आपका, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं गैंग drilling machine यानी समूह drilling machine क्या होता है। तो समूह drilling machine यानी कहने का मतलब है यहाँ पे देख पा रहे हैं ये आपका समूह, समूह और मल्टीपल दोनों एक ही प्रकार के आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है ये बड़े पैमाने के लिए किया जाता है और वहाँ पे जो multiple drilling machine drilling tool होता है वो मशीन होता है वो छोटे कारखानों में ऑपरेशन करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे drip hole drilling. Drip hole drilling में क्या होता है, गहरा छिद्र drilling machine के लिए, मतलब बड़े छिद्र बनाने के लिए या फिर ज़्यादा बड़े गहरा छिद्र बनाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो गहरा ड्रिप drilling machine का प्रयोग करते हैं। ये तो यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये सारा प्रोसेस क्या होता है आपका क्षैतिज में होता है, ठीक है। क्षैतिज में होता है तो आपको जितने बड़े कारखंड में, कहने का मतलब है जितने बड़े कारखंड में ड्रिल करना होता है वो टूल के माध्यम से यहाँ से यहाँ तक प्रवेश करवा के आपका ड्रिल किया जा सकता है आसानी से। सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाला तो drilling machine का प्रयोग कहाँ किया जाता है, कौन किया जाता है, तो आपका सेवन वाला यानी यही वाला drilling machine का यूज़ किया जाता है। आगे बात करें तो आगे कौन सा आता है आपका स्वचालित drilling machine क्या होता है, ऑटोमेटिक drilling machine क्या होता है। ऑटोमेटिक drilling machine में क्या होता है कि सारा चीज़ फिक्स कर दिया जाता है, यानी क्या होता है जो भी ऑपरेशन किया जाता है उन्हें फीड दे दिया यानी फिक्स कर दिया जाता है, सेव कर दिया जाता है और सेव करने के बाद जो भी आपका प्रोसेस होता है सभी आपको उसी सेव किए डाटा के अंतर्गत सारा प्रोसेस अपना लिया जाता है।
यहाँ पे आपका इसका फिगर कुछ आपका इस प्रकार से रहेगा, ठीक है। यहाँ पे ये मोटर हो गया, मोटर के माध्यम से आपका स्पेंडल, स्पेंडल के माध्यम से आपका जो टूल वगैरह है चलाया जाता है और यहाँ पे सारा प्रोसेस यानी सारा डाटा क्या होता है आपका फिक्स कर दिया जाता है। और फिक्स करने के बाद जो भी प्रोसेस अपनाए जाते हैं, जो भी प्रोसेस करना होता है, इन्हीं के अंतर्गत कर लिया जाता है, ठीक है। आई होप गाइस यहाँ पे क्लासिफिकेशन ऑफ Drilling Machine क्या होता है, कितना प्रकार से वर्गीकरण किया गया है, एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे तो नेक्स्ट जैसा कि आप देख पा रहे हैं ड्रिलिंग औजार कौन कौन से होते हैं, यानी drilling tool कौन से कौन से होती हैं। तो drilling tools लगभग आपके सिक्स प्रकार से होते हैं, यानी सिक्स छह प्रकार के होते हैं। और कौन कौन से होते हैं तो गहरा ड्रिलिंग टिप्स हो गया और केंद्र वेट हो गया, खोखला ड्रिल हो गया, कटिंग आउट हो गया और कार्बाइड ट्रिप ड्रिल हो गया और कोर ड्रिल हो गया। ये आपके सिक्स प्रकार के ड्रिल होते हैं, ड्रिलिंग औजार होते हैं, ठीक है। आई होप गाइस यहाँ पे आपको drilling tools यानी जो ड्रिलिंग औजार होते हैं एकदम इजी ढंग से समझ में होगा। यहाँ पे सारा प्रोसेस क्या है, आपको किस प्रकार से क्वेश्चन बनेगा, तो Drilling Machine क्या होता है, इसका वर्गीकरण बताइए और औजार टूल कौन-कौन से होते हैं। यहाँ पे विस्तार करने के लिए कोई भी टॉपिक नहीं पूछा जाता है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने आपको केवल छोटे-छोटे एग्जाम्पल देने की कोशिश किया, मतलब कहने का मतलब है आपको टूल के नेम बताने का प्रोसेस किया और आपको फिगर दिखाने का प्रोसेस कर रहा हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के माध्यम से ये आपका जितने भी दिखा रहे हैं ये आपका कौन-कौन से आते हैं, drilling tool के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे होल से हो गया, फिर उसके सम टूथ बेल्ट हो गया, एंगुलर बिट हो गया और काउंटर सिंक हो गया, स्पेड बिट हो गया, ट्विस्ट, ट्विस्ट बिट हो गया और ब्रेड पॉइंट बिट हो गया और कॉम्बिनेशन हॉल्स हो गया और counter sink with clearance drill हो गया, ठीक है। जितने प्रकार से आपका ड्रिल, अ, टूल दिखाए गए हैं ये drilling tool के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक है। आई होप गाइस यहाँ पे आपको जितने भी टॉपिक बताए गए एकदम इजी ढंग से समझ में होगा और फिगर के माध्यम से दर्शाया गया एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।